फाइनली फिल्म इंडस्री के सबसे पॉपिलर कपल रंबीर कपूर और आले अबट की शादी हो गई है दोरौनी मुंबई के अपने घर वास्तु में 14 अप्रेल को शादी की कपल के शादी में close friends and family पहुंची नो डाउट शादी के फोटोज और वीडियो सोशल मीडिया पर ताबर तोड़ वाइरल हो रहा है आले ने भी अपनी सोशल मीडिया पर अपनी शादी की तस्वीर करते हुए कैप्शन में लिखा था आज अपनी परिवार और दोस्तों से घिरे घर पर हमारी पसंदिदा जगा पर जिस बालकनी में हमने अपने रिष्टे के फिछले 5 साल बिताए हैं वहां हमने शादी कर ली पिछले कुछ सालों से हमने कई यादे कठे की हैं अब हम एक साथ और अधिक यादे बनाने के लिए इंतिजार नहीं कर सकते हैं यादे चुप्यार, हसी, चुप्पी, मुवी नाइट्स, जगड़े से भरी हो हमारे जीवन के इस महत्वपून समय में प्यार देने के लिए धन्यवार, आपके इस प्यार की वज़े से हमारे खास दिन और भी खास बन गया, लव, रन्बीर और आल्या, वही ये दोनों की शादी तो हो गई है, लेकिन सब के बीच ये सवाल लगातार उठ रहा है कि क्या अब रन्बीर आल्या रिसेप्शन प्रो करेंगे, हाला कि श सपल के फैन है, तो आपको जान को थोड़ी मायूसी होगी कि रन्बीर कपूर और आल्या भट की शादी के बाद सच में रिसेप्शन नहीं होने वाला है, खबरों की माने तो नीतो कपूर के बार उनके कोरियोग्राफर मास्टर जी राजेंद्र सिंग ने भी ये साफ कर द अब शायद कोई पूजा होगी जिसके बारे में मुझे बहुत जानकारी नहीं है, और जहां तक मुझे पता है कोई रिसेप्शन नहीं होने वाला, बताने कि शादी के फंक्शन खत्म होने के बार नीतो कपूर अपनी बेटी रिदिमा और दमात भरत सहनी के साथ मीडिया क सामने आए थी, उन्होंने पपराजी को थैंक्यू किया था और आल्या और अन्वीर को धेर सारा प्यार भी दिया, वहीं इसके लावा जब उनसे रिसेप्शन को लेकर सवाल किया गया, तो उन्होंने साफ कर दिया कि कोई रिसेप्शन नहीं होने जा रहा है, बल्कि उन्ह प्रेवी आ रहे हैं कि दोनों पहले अपने वर्प कमिट्मेंट्स को पूरा करेंगे और इसके बाद ही हनिमून के लिए जाएंगे। वही आगो बतारे कि कपल एक साथ ओन स्क्रीन पर अयान मुखरजी की फिल्म ब्रहमास्त्र में नजर आएगा। फिल्म सब्तेमबर 2022 में रिलीज होगी।